कि अगर अगर टाइम मिला तो वीजवे बात करेंगे हम लोग उम्रे के हवाले से अब step by step इसको सुनते चाहिए और समझते चाहिए ती चार चीजे इसमें आपको देखनी है कुछ चीजे वो हैं जिसको हम चीजे सामने हैं नजर आ रही है उन बातों के ऊपर उन चीजों के ऊपर हमें चलना है जो कानून है जो कानून consulate का है सौधी consulate का है या सौधी सिस्टम का है अब उसके अंदर हम किसी पी फिरती की बाद नहीं कर रहे हैं किसी और ऐसी elbows करनी है कानून है और कुछ चीजinden Commission का है जो सामने नहीं होंगी जो चीजीन सामने नहीं होंगी उनको आपने अपनी intelligence के जरीए जो है वो सोचना है तो उन पर भी बात कर लेंगे आज सबसे पहले बात करेंगे documentation के उपर कौन आदमी eligible है कौन individual जो है वो उम्रा कर सकता है या इसकी कोई पबंदिया है तो सबसे पहले आपनों जान जाहिए कि अगर कोई मर्द 40 साल का हो चुका है complete as per passport तो बिल्कुल वो अकेले उम्रा परफॉर्म कर सकता है उसके लिए को बवद ही नहीं है और अगर कोई और 43 साल की हो चुकी है complete तो उसके लिए भी सवजी कॉंसलेट कोई प्रड़म नहीं देता उसका अपना वीजा है जिसको वो नाम देते हैं सेल्फ वीजा ठीक है ये एक कंडिशन है ये एक शकल है वीजे की जिसको आप नाम देते हैं सेल्फ वीजा सेल्फ वीजे की केटिगरी में कोई महरम इंकलूड ही नहीं होता सेल्फ वीजे में कोई महरम इंक्लूड नहीं होता औरत का पास्पोर्ट अगर सेल्फ वीजे पर है तो फिर उसमें कोई भी मर्द का नाम नहीं लिखावा होता लेकिन आपने ये देखा होगा कि आपके पास कोई क्यूरी आती है तो वो कहते हैं कि जनाबे वाला मेरी उमर 30 साल है 32 साल है 35 साल है तो क्या मैं अकेले उमरा कर सकता हूँ उसका ये सवाल बता रहा है कि वो पहले से जानता है कि कुछ पाबंदी यहां मौजूद है तब ही वो आपसे पूछ रहा है वरना आपसे सीड़ा कहता है मुझे उमरे भीज़ दीजिए तो क्या मैं उमरा कर सकता हूँ का जवाब वही है जो पूरे पाकिस्तान के लिए है कि 35 साल का आदमी तीस साल का आदमी या 40 सान से कम का आदमी अकेले ट्रेवल कानुनी दूर्बर नहीं कर सकता तो फिर वो कैसे ट्रेवल करता है वो फिर ट्रेवल एजेंट्स तो हैं उसको फेक ड़कुमेंट के जरीए गलत स्टाम पेपर बनाके हल्फ नाम जिसे हम कहते है आम जबान में बनाके जुटा हल्फ नामा जमा करवाके किसी के साथ खुब भी बनाके कोई खाला बनाके कोई चाची बनाके महरम कौन होता है महरम वो होता है जिसके साथ आपके निकाजाईज ना हो वो बनाके अब जायर सी बात है कि महरम को आप क्या मानते हो जिसके साथ निका जयजनाहो तो आपनी बेहन बनाके अचाशी बनाके जब आपनी उम्रे करने जाओँ तो आपकी असल में तो भेहन नहीं है असल में तो आपकी वह अचाशी नहीं है तो वह कंडिशन आपकी फे neighboring आपके साथ जोड़ी जा रही है तो उसके पास्पोर्ट और उसके वीजे में अगर आप 40 साल से कम हैं तो आपका नाम आ जाएगा बास समझ रहें यानि कि उसके पास्पोर्ट में आप महरम के तौर पर रिफ्लेक्ट कर जाओगे तो बास अपास्पोर्ट बनाते भी नहीं कि मैंने कोई आपको कोई महरम पचकर चलाए भी है वो वर्स 5000 पे के लिए 10,000 पे के लिए 7,000 पे के लिए वो यह काम कर जाता है लेकिन कभी कवार जो होता यह है कि आप देखते हो कि एरपोर्ट के उपर FIA जो है वो जान जाती है समझ जाती है कि यह स्टाम पेपर जो लेकर आया है यानि कि एक जो फैंली ट्री होती है वो पकड़ी भी जाती है तो नदर आ जाती है अब आप कहते हो सर्फ मुझे सब चलता है अगर सब नहीं चलता तो गवर्व की जुरूरत है लेकिन यह सोच मैं आप पे छोड़ता हूँ मैं इसके ओपर कोई फैस्टर ने चुना रहा हुए आप लोगई बर्जी है बिसार है तुर्ट खालता है जो सेलफ वीजे में जाएगा 45 साल की औरत होगी तो सेलफी से बेजाएगी बाकि अगर आपके साथ आपकी भेन जा रही है बीवी जा रही है और बीवी का मसला भी चुड़ा दीजिए बीवी का मसला ये है कि अगर बाद वकाद आप सुनते हैं कि नया निकाह हुआ है अभी निकाही हुआ है कोई और प्रूब नहीं है यानि कि पास्पोर्ट और आईडी कार्ड ये बताने से भी कासिभ है कि ये इसकी बीवी है तो दोनों चीज़ें अभी उसको वो निकर रही है तो उसको ना के सिर्फ निकाह नामा अपना जमा करवाना होगा पास्पोर्ट के साथ बलके ओरिजिनल निकाना मज़वा करा आप होगा ओरिजिनल ये एहमियत है अगर आप फॉटो कॉपी लेंगे या ट्रांस्लिशन जो ना पर देती है या हमारे जो डपरमेंट वाले रटे में ट्रू कॉपी वो नहीं चाहती तो आप लाज़मी तो पर उससे औरिजिनल निकानामे का तखाज़ा करेंगे अब ये तमाम चीज़ें अच्छा मजीद ये हैं कि अगर आपके पास को ये भी कहेगा कि ये मेरी सभी भांजी है बहुत फ्रिक्वेंटली काम होता है ये मेरे ये मेरा भांजा है ये मेरा भांजा है ये मेरा भांजीज़ा है तो सिर्फ ये कह देने से मैं तो मांज जाओंगा कि ये इसका भांजा है और होगा ये सही कहरवा होगा लेकिन इसकी इंट्री गॉवर्मेंट को या सदूर्दी government उसका सबूत मांती है कि अगर भांजा है, तो प्रूफ कीजिए उसका प्रूफ बढ़ा असान होता है भांजा का भधिजा का प्रूफ बढ़ा असान होता है कि आप जो है उसको अपने document के जरिए गयर कि अगर फर इसम्पल कोई मेरा भदीजा होगा तो मेरा भाई होगा हमारे फादर सेम होगे वहां से फ्री हम उठाते हैं और उसको डॉकुमंट को साथ लगाते हैं और वह जुड़ाता है इसी तरह भांज़ का मसला है, इसी तरह कोई भी आपका कोई रिष्टा है, चाची है, या आप पुलते सर मेरी मामी है, या ऐसा कोई भी रिष्टा है, तो वो उसका नजर आ जाता है, कोई मुश्किल नहीं है, अगर असली हो तो, तो नकली होगा तो पर अगर आप FRC बनाते हो, तो ये आपकी मर्जी है, एडिडिंग से आच किल का नहीं होता, लेकिन, मैंने कहा कि वो वोऑला मसला, मैं आप लोगों पर छोड रहा हूँ, जब आप लोगों ने व्यखता होगा, तो क्या करना है, करना भी है करना है, या काम छोड़ दैना है, वो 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 व dedim तो है, मैं आपके कौंद करते हूं कि करते हैं तो थोड़ी को जामशान हमारी भी है और वह हमें कहानिया सुनाते हैं फाइय वाले कि फिला एचेंट के मैंने 20 बंदे चढ़ाए 10 बंदे चढ़ाए वह कौन से होते हैं मतलब जब मैं अगर किसी को अमरा दोंगा तो थोड़ी चढ़ाएगा उसको वह तो खुच जायागा इच अड़ाए का मसला होता ही है फिर हम उनसे यह बुच्छते हैं कि कितने कमाए जब तुमने 10 अड़ाए तो कितने कमाए तो खुब कमाया तो भाई बात यह है कि 5-10,000 रुपे के लिए आपने गाम गेम खेला और वह आपसे F.I.R. ले लिए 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 अगे यह बात होगी और हो सकता है कि वह रोग भी दे अगर आपने खलाया पलाया नहीं तो शाए तो रोग भी दे ओके तो नुपसान बढ़ा भी हो सकता है यह अगे एजेंट का पकस हो रण है यह तो क्लाइंट तो वहां भी पेक आफ कर जाएगा मुझे नहीं पदस है आपने जो का चले जाओगे मैंने जा सका तो लहाँ पेसे सब्सकर दीजें अब आपने भी पैसे लगाया है तुक आप तो नहीं है टिकेट डीजा ट्रांसपोर्ट टैकेज फिरी में तौक अब ही नहीं होगा ओके documentation क्या require है जी documentation require है original passport 6 महीने valid होना चाहिए original passport 6 महीने से कम का ना हो 6 महीने से उपर चलेगा यह हो गया 3 तस्वीरे या 4 तस्वीरे blue background में उम्रा के लिए specific pictures होती है उम्रा के लिए खास pictures होती है लेकिन आप लोग जो है अगर passport size blue background भी कर लोगे तो कोई मसला नहीं यह हो गया उसके बाद ID card की copy काफी है ID card की copy आप लगा दीजिए अगर वो 18 साल से कम है तो तो बेफ फार्म लगा जाज़े उसका लाजमी है और अगर वो इसकी जो गर वाइफ है और वो प्रूफ ली हो रहा तो फिर अडिशनल ली निकाना मा लगा दीजिए और अगर वो उसकी बीश में भांजा भदीजा आगया है तो additional document की requirement वहां पर आप तखाज़ा कर सकते हैं यह आपका right है इसके लाब विज़ा लगे या नहीं अगर विज़ा चल भी गया तो रुख जाएगा अगेन आपको करना वही है कि document आपको चाहिए पूरा करना है आपको यह हो गया document आपने पूरे कर दिये अब बात आती है market ना आप सुनते हैं कि जी कहा कुछ दिया कुछ चिक है ना और अपसर अपकाद इजाम के लगता है कि travel agent जो है गलत बियानी करता है जो बोलता है आम तासुर ही बोलता है client बोलता है कि मेरे तरफ से कोई problem नहीं है मतलब दो party है ना एक तरफ travel agent है और एक तरफ client client क्या गह रहा है कि जो बीमानी है जो जूट है जो धोगेवाजी है सारी किस खाते में जाती है और मैं जो हूँ मेरे खाते में कुछ भी credit इसका मैंनी रहोगा अगर कोई भी गलत बियानी बात दी होई है client रिट आप रपोर्ट कर सकता है मंग वड़ी problem होई थी कुछ लोग कहते हैं मज अच्छा लगा था कुछ लोग बोलेंगे बुरा लगा था यह experiences की बाते हैं इस पर हम डिटे में नहीं जाएंगे depend करता है और सोच भी depend करता है सोच भी depend करता है ऐसे लोग भी हैं जो बारा सो मिटर में शटल बैट के आते हैं हर आदे हैंट के बाद जाएंगे मगर बोलेंगे कि मज़ा नहीं आया और ऐसे client भी हैं जिनको शटल मिलती है मगर वो शटल के पास से गुजर कर पैदल आते हैं और उन से ग्राब बात करो कि आपने क्यों किया ये मैं आपको पैदल जाते हुए देखा तो वो कहता सरहर किदम सवाब है मैं सवाब कमाने आया हूँ यहाँ पर अराम करने नहीं आया है अराम कर लो मा जब पहुंचोंगा पाकिसान तो अराम ही दो करना है मैंने करना ही और क्या है लिकिन यहाँ पर जो है वो कहते हैं लिए ख़जाना लगा हुआ है यह कुछ छेदर का फर्क पड़ता है लेकिन आपका जो होटल है मदीना में मदीना में वो हजार यारा सू से निकल के तीन सो पर आ जाएगा विच इस अरांड थ्री और फॉर मिर्ट वाक नथिंग और मका को होटल जो है वो बारा सो से निकल कर आट सो पर आ जाएगा आप रेंज में जाएंगे अंदर एवराइम खली पर और विच इस वेरी कुड एवर ना तो आपको शटल चाहिए ना तो आप उसके डिपेंडेंट रहेंगे और ना ही आपको वहाँ शटल मिल सकती है लिए कि वह रोट जो है वह ऐसा है कि वह अक्सरी बंद रहता है नमाजों के लिए बंद रहता है और नॉर्मली वह उसके नसीब में बंद होना लिखा और एक टाइम मुझे लगता ऐसा है कि वह पती मजबूरी में खिला हुए लेकिर वह बंद हो जाएगा अगर उपके बंद करते हैं या तो कोई और सिस्टम बनाएंगे वह कहता है नहीं जी मुझे कोई और ओफर दी दे रहे हैं मैं तरह सा अफ़ोट कर सकता हूँ तो तीन चार जार के फर्क से आप उसको 29 से और 33,000 पर ले आएं तो आप कहते हैं कि मक्का का वोटल जो आपका 800 पर है मैं उ यह बहुत अची चीज है क्लाइन बहुत अची है मेरी लेडीज है मेरी माह है मेरी भैन मेरी वीवी है और वो चलने की इत्यादी नहीं है तो मुझे 500 मिटर समझे में आ रहा है लेकिन क्या मैं सुगा और बहतर कर सकता हूँ तो आप उसको 4,000 के फर्क से उस 500 मिटर को 300 लेकिन फ्रॉड कब शुरू होता है कि जब आप कहते हैं कि सर मेरे पास 30 पासपोर्ट है ठीके मुझे डिसकाउंट दीजिए दिसकाउंट की बात को दिवाम रखने के बाद यह सोचिए कि आप इसके अंदर अगर आपका क्लाइंट यह सोच रहा है कि जो 80,000 का पैकेज है इ यह तास्र उसका है क्लाइंट का है ऐसा है नहीं गालिवार अगर 80,000 का पैकेज है तो आप 1512,000 का मारे होगे और क्या हुसमें होगा उसका भी अल्लाई ही अहफज है लेकि मान लेते हैं इसको अगर थोड़ी दिर के लिए हम मान लें कि हाँ भई मैरे 2000 रपे का मार्जन र रहा है आपसे और आप 2000 का मार्जन लेके चल रहे हो और वह आपसे कहे दें कि ठीक है जी मैं जो है ये 300 पिटर बस तैह हो गया बस पका हो गया आपसे मैं आपको 35,000 दोगा या 14,000 दोगा अगर आपको 35 भी कह दें आप कहां पर आगे आप ज़रो होगा अब अगर आपने मैं इसको फाइट बैक किया या पासपोर्ट नहीं लिए या आपने उसको समझाया कि मेरे लिए इपासिबल नहीं है कम बसके मुझे 500 पर दें आप अगर ऐसी को बात होती है that is fine अगर आप ये फाइट नहीं कर पाते तो फिर वह आदमी परशानों पर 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 प इन अगर Déう माव में आती या मुझे तक या मुझे बैगी सुर्षर नहीं होता लिए और यह मुझे ठीक थीक ठात्तनी करेगा वहां भी फंडर देंजरी करेगा ये खो गया वह बहूं सार्य हो उटल वाले काम भी आपसे एक और और ओर एक है आपने बाहर आपने कैसा वोटल दिया, इसके बाहर जो रस्टनर है, मैंने वहाँ चाही की, वो ठंडी थी, अचा वही मा गलती होगी, मैं आगे कर अंगर दे कर दो ना, तिक है ना, वो थरमाओ सो रखा हुआ है, जो हीटर रखा हुआ है, वो चाही तो गरम ही नहीं करता, बड़ी गलती होगी, मैं चेंज कर देता हूँ, मैं पुन कर देता हूँ, हालिके वो यह बाते हैं, अपने होटल में काउंटर पेवी कर सकता है, उसको भी खर्चा बचेगा, अगर वो जहन लड़ाई तो, आपके ओपर जो पांच-पांच-छे-छे-शे-सो खर्च कर रह लेकिन बाहराल है उसकी सोच है, कि मैं पैसे दे के आने हूँ, पैसे दे के आने हो, लेकिन असी हजार में बाकी तमाम चीज़े तो आप ले गए, मतलब असी हजार देने के बाद, 78 दा लगी, 79 तो आप ले गए उससे, ठीक है ना, टिकेट आप ले गए, वीजा आप ले होड़ आपको मिल रहा है, मेरे पाद छोड़ा क्या है आपने, हजार में के चक्कर में आपके साथ, वो सुलूप करता है, कि मैंने आपको पंदा लोड़ के लिए हायर किया हुआ है, ठीक है ना, और उसे दिमाग में एक तसवर बनावा है, सर ये तो बिर में होड़ों के अब हरन शरीब के लिए कोई कुछ से सुभूम हो जाए उसके बारे पूछते हैं, वो हमारा बंदा नहीं पहले हैं, मुझे नहीं पता बंदा नहीं पहले हैं, तो बिल्कुल जी, ये सब बाते होते हैं, और बाज अगा बड़ा फ़नी सा क्यूरी आ जाती है, लेकिन बहर कि नहीं समवेखिते हैं, मुझेता हैं, यह जाते हैं क्या हमार कहिता है कि मौझें 15 दिन का हम्परा करवाद हो यह कि मुझे 20 दिन इन काम्परा करवाद हो, तो 9-6--9- Hybrid Journal को कि बाखिए लेकिन कर दिन अपर नीचे नहीं पहले हो, सुढ़ीयों का कोई बरोसा नहीं है, औ कि फ्राइट डेले या कैंसल हो गई है उसके बाद हम क्या करते हैं कि हम थोड़ा सा ये दो तीन चीजों को पहले से कल्कुलेट करते हैं और निकाल लेते हैं अब अगर हम एक चीज को ले लें तो मैं एकाउनी पैकेज पर हूँ यहां पर वो फॉर्टीन नाइट्स को कह रह तो रूम्स के अंदर अलग-अलग रूम काटिगरीज हैं छोड़े रूम बड़े रूम होते हैं मैं खामा खाम को लिखे दूँ मैंने जो लिखके देना था लिखके दे दिया यह शेरिंग है शेरिंग मतलब क्या है I am bound to give you a bed space ठीक है ना यह है वो rate ठीक है अब आप कहते मैं यह बाद उसके लिखके दूँगा लेकिन 23,000 रुपे नहीं कितने में लिखके दूँगा उसकी बार 25,000 रुपे अब उसका हक बन गया है वो सही कह रहा है उसका यह package 25,000 रुपे में और private room, card room, 4 लोगों के लिए साबसे बिलकुल होना चाहिए यह उसका right है आपके voucher क के ओपर लिखाओगा, card room और 4 लोगों का नाम होगा, वो कहते के नहीं हम 4 नहीं हम 3 लोग हैं तो फिर 1000 रुपे से 26,000 रुपे के असाब से triple room आब offer कर दें, 3 लोग कमरे में होंगे, 14, 15 कोई नहीं होगा, थोड़ा सा थाम आप भी करें, client भी करें, अगर आपको hotel भी request कर द कर दें, कि मैं सिर्फ आज के लिए हूँ, मुझे आज अकमरेट कर लें, होडल में जगा नहीं है, तो आप client को बोलें कि आप ऐसे मौके पर माज़रत कर दें, जो आप यहां से लेकर गए हैं, आप उसी पर उसको चलाएं, और फिर ऐसा भी कोई family आ सकती है, जिसमें दो अ फराज जो हैं, वो 31,000 पर के हिसाब से आप से double room मांग सकते हैं, यह है 14 रातों के लिए, 15 दिनों के लिए, अगर वो कहने कि 20 राते करवादें या आप से 27 राते करवादें तो आप accordingly उसको यह offer जो आपने पास available है, अगर 23,000 है तो 14 दिन, अगर 20 राते हैं, तो 25,000 सिर्फ दोजार बढ़ जाएंगे, पांच राते बढ़ जाएंगे, और अगर वो 14 की जगा 27 राते लेना चाहें, तो यह 23 से 28 हो जाएगा, यानि के 5000 में गजाफा होगा, और इस 5000 में उसको मिलेंगे extra 14 nights, एक्स्ट्रा 14 nights, लेकिन डिपेंड ही करता है, यह आप उसके पास एक महीन के उपर मुकमल अभूर हो, क्या मतलब हो इसका, यानि के आपको अपनी पुर्डट के बारे में पूरी नौलेज हो, नौलेज कैसे लाएं, आपके पैकेज में टिकेट है, तो टिकेट कौन सा है, वो कहां से जाएगा, और किस तरह स्टे और कितना स्टे करेगा, नमबर व होती है, किस तरह देंगे, ये पूछें अपने वेंडर से, बात करें बैटके, मिटिंग करें दबा, कि मुझे पूरा ब्रीफ करें, ये सब सुर्तिहाल जारतों की कैसे होती है, यानि कि अगर क्लाइंट आप से कह रहा है, कि जारतों के बारे में जारा तफसील से है, अब आप उसको देख रहे हैं गोर से, और खामोश हो गया है, क्योंकि आपको कभी, आपने कभी ना की और ना कभी आपने करवाई, तो आपकी खामोशी मुनासिक नहीं है, अगर आपने नहीं की कोई बार ने, उसको आप अपने बेंडर के साथ बैटकर बोलें, मुझ नहीं आपकी नमास इश्रब नहीं होगी, और आपको टाइंट पर हरम के पास ड्रॉप कर दिया जाएगा, कब टिक करेंगे, क्या होगा, कहां उतारतें, कहां नहीं उतारतें, ये आपके बेंडर को पता है, लेकि इसके लिए आपको उसके साथ बैटना होगा, उसके पूछता है, पूछता ऐसे ही होडल बताओ, होडल का नाम बताओ, डिस्टन्स बताओ, किस तरफ है ये बताओ, उसको पहली बार जा रहा है, लेकिन वो आपसे ऐसे ही सवाल करेगा, तो अगर हम पर इसम्पल यहां देखते हैं, तो आपको बताना चाहिए, कि मक्का का नक है, वहां पर और क्या है, ये जियाद क्या है, ये तमाम तोने ये तमाम चीज़ें आपको अपने मैप के जरीए, गुगल के जरीए, और अपनी जो आपकी टिकनोलिजी है उसके जरीए, आप उसको अवेल कर लें, और उसके बाद आपको आपका वेंडर, अगर अच्छा वेड़रे तो, आपको वो मैप्स प्र जोगल मैप प्रवइड दीगा, यजा कोई अपना बनाएओ वोग साफ़र देदेगा, जिसमें इंडिकेशन आ रही होगी, आपका होटल यहाँ पर है, नाम के साथ होगा, या कोई उसने रास्ता बनायाओ होगा, इस तरह Google Map बनता है और आप बहुत गोर से मक्का को देखें मक्का की लोकेशन को देखें जो उसके बाब हैं उनके नाम वहां लिख लें अगर लिखे हुए हैं तो अची बात अगर लिखें तो लिख दें कि बाब फहत किस तरफ है अबजल अजीज किस तरफ है बाब मर्वा किस तरफ है